सबी दोस्तों को बाबा बतोले की प्यार भरी राम राम चैरी की खुशी देखके महसुस हो रहा होगा क्या हुआ है कहा था ना शर्माजी कर लगा है छोड़ेगा नहीं सब पे ले जाओगे पाकिस्तानियों तुम्हें तुम्हारी उकात दिखाई गई मजाया बड़ी बड़ी बाते बड़ी बड़े वादे और नतीजा छुन्या कितना घटिया क्रिकेट पाकिस्तानियों ने कल खेला आप अपने आपको दुनिया की नंबर एक टीम क्लेम कर रहे हो दुनिया का नंबर एक बैट्समेन आपके पास है आप ये बोल दो कि हमारे पास सबसे फास बॉलर हैं दुनिया के और आपका एक बैट्समेन आजिफ हली कलेम कर रहा है कि मैं एक दिन में डेर सो शक्ते मार रहा हूँ और उसके बाद हालत हालत आपकी ये हुई कि आप पूरे बीस ओवर भी नहीं कहले गए इससे जादे बेजजदी पाकिस्तान की नहीं हो सकती और इसके साथ ही मैं एक बात और कहना चाहूँगा बाप बाप होता है बेटा बेटा होता है तो इसलिए अपनी ओकाद में रहें और अगली बार अगले मैस के लिए ठीक से प्रिपेर हो के आए पाकिस्तान की बिजजदी करके अभी एक चीज़ और आपको बताता हूँ आपके पास ऐसे बोलर है जो जिनका फिटेनेस लेवल इतना खराब है कि वो हर बोल को फैंकने के बाद में लंगडा आ रहे हैं फिल्ड पे लेट रहे हैं आपका विकेट की पर इंजर्ट हो रहा है आप किस तरगा किरिकेट केल रहे हैं वो भी इंडिया के गेंस में है देखो बाबर आजम जी मिस्टर बाबर आजम आपने मैस शुरू होते ही सरेंडर कर दिया आप खुद सोचिए एक भुबनेश्व बादो भाई तूम किस तरह के क्रिकट केलते हो तूम क्या वो उनी पिचिस पे खेल के रहे हैं बोल टकने चे उपर मिया दी वहां पर रहे हैं तूम अपने आपको वर्ड का नंबर वन बैट्सन बोलते हो शर्मानी जी यह तुमें इतनी घटिया तरीके से सरेंडर तुमन गया और मानना पड़ेगा सरदार जी को सरदार जी ने बीच का डंडा उखाड़ा बीच में मिडल स्टम्प उखाड़के मैच कतम किया दो और दो बोल फिर भी रह गई थी पूरे वर नहीं केल बाए आप लोग तो दोस्तों बात करते हैं उन फैक्टर्स की जिन फैक्टर्स ने इस मैच को स्पेशल बनाया और जिन फैक्टर्स की विए से हमें लगता है कि जो सबसे की फैक्टर रहे इस मैच के दौरान और इस मैच को खतम होने के बाद सबसे पहली बात करते हैं इंडिया की पेस अटेक की जिस तरह से इंडियन पेस बॉलोर ने परफॉर्म किया मैं मानता हूँ कि वर्ड की टॉप मोस कंट्री जो भी अच्छे क्रिट खेलते हैं वो लोग इसे देख रहे होंगे और उनको समझ में आया कि इंडिया के पास इस टैम पे अच्छा पेस अटेक है जिसमें की जस्पित बुम्रा नहीं थे और मुंबश शमी को खिलाया नहीं गया और आपका एक दो प्लेयर्स अच्छे फास बोलर अभी बी इंजर्ड और बाहर हैं तो उनके एपसंस में आवे उस हैट्रिक हो चुकी थी सबस्पिटा बाहत पढ़िया मंगा वह हैट्रिक मिस हो गई मगर उसके बाद भी जिस तरह का क्रिकेट इंडिया ने खेला और जिस तरह के बॉलर्स ने इंडिया के बॉलिंग की है मतलब सल्यूट हैट्स-फ तीनों फास बॉलर्स को साथ में बॉलर भी नहीं भूल सकते क्योंकि तीन विगेट निकाले उन्होंने और साथ में पूरे चार अवर डाले इससे यह परता चलता है कि इंडिया के पास एक बैलेंस ऑप्शन है बॉलिंग में दोस्तों एक बहुत इंपोर्टन फेक्टर जो इस मैच से निकल के आया जो मैं हार्दिक पांडिया अपने आप में एक अच्छे और शुरू से ही रहे हैं मगर अगर वर्ड कप की बात करें तो वर्ड कप पे जो कॉंट्रिवर्सी हुई अभी 2020 वर्ड कप में जिसमें उन्होंने ये कहा था कि मुझे ऐसा बैट्समेन खेलने के लिए बुलाया गया था बॉलिंग मुझे कहा नहीं गया था कि आपको बॉलिंग भी करनी है उसके बाद कॉंट्रोवर्सी हुई चेतन शर्मा के साथ में मगर यही वो ग्राउंड है जहां से 2018 में हार्दिक पांडिया इंजर्ड होके इस ट्रेचर पर इस फिल्ड से बाहर गए थे और आज उन्हो इस बॉलिंग कर सके और हार्ड हिटिंग या सिट्विशन के साफ से बैटिंग कर सके हार्दिक पांडिया ने जो परफोर्मेंस दिखाई है वो चक्का जो पड़ा ना उस चक्की गूंज पाकिस्तान के कान में अगले पांस साल तक सुनाई देगी क्योंकि उस मोमेंट में मैच किदर भी हो सकता था हर्दिक पांडिया ने उचका मार गे सब हिंदुस्तानियों को एक मैसेज दिया कि चिंता मत करो मैं हूँ दोस्तो सारी बात की जाए और साथ में रोहिश हर्मा की केप्टेंसी की बात ना की जाए तो ये रोहिश चर्मा के लिए बहुत नाइंसाफ की होगी आप देखो इतनी ब्रिलियंट कैप्टेंसी रोई शर्मानी की है क्योंकि उसके लिए जो सोच और समझ होनी चाहिए आप समझे कि उन्होंने बॉलिंग चेंजे इतनी जल्दी जल्दी किये कि पाकिस्तान बैट्समेन को सेटल होने का मौका ही नि दिया गया और जब आई बैटिंग की बात तो बैटिंग में उन्होंने जो अपना माइंड गेम खेला माइंड गेम सबसे बड़ी प्रॉब्लम इंडिया के साथ में क्या थी जो मैंने अगर आपको याद हो तो इससे पहले वीडियो में बोला था कि हमारे पास लेटि बैक्समें नहीं है तो सबसे इंपोर्टेंट जो उन्होंने माइंड गेम खेला वो ये था कि जैसे ही फर्स डाउन विकेट गिरा तो उन्होंने रविंदर जड़ेजा को उपर उसके लिए प्रमोट कर दिया और यह मास्टर स्टोक था क्योंकि अगर रविंदर जड़ेजा की इनिंग की बात करें तो 35 बहुमूल्य रनों उन्होंने बनाए और उन 35 रनों में उन्होंने बहुती अच्छा गिरिट खेला अगर वहां पे विकेट गिर जाता तो मैच बहुत बुरी तरह से फस सकता थ तो यहां पे पता चलता है कि रोई शर्मा कितना स्मार्ट और कितना समझदार कैप्टन है वो सिर्फ अपनी इंडिविजुल प्रफॉर्मेंस पर ध्यान ना देके वो ओवरोल टीम की विनिंग स्ट्रीक पर ध्यान देते हैं और उन्हें एक और बहुत अच्छी बात कही बोस मैच सरमनी में रोई शर्मा ने कहा कि हम चाहते हैं कि मैच इस तरह की स्टेज तक पोंचे वन साइडिड ना हो ताकि हमें पता चले कि हमारी टीम इस सिच्वेशन में आके मैच जीत सकती है और जो जीतना जानती है अगर आपको याद हो तो 2019 को वर्ड कप हुआ था उ उन्होंने उल्मोस हर मैच में उनकी सेंचुरी हाफ सेंचुरी थी और एक टाइम ऐसा आया कि न्यूजिलेंड के गेंस में शुरू के तीन विकेट जल्दी जल्दी गिर गए और उसके बाद इंडिया के हाथ से मैच निकल गया कारण सिर्फ यह था कारण इसलिए कि मिडल और को टैक्टेशी नहीं थी रन बनाने की अच्छा इस मैच में सबसे जरूरी और सबसे अच्छी चीज रही वह यह रही कि इंडिया के टॉप और ने परफॉर्म नहीं किया उतना जितना लॉवर मीडल और और मिडल और ने परफॉर्म किया यानि कि रविंद्र जाता है तो उस मैश को वो निकाल सकते हैं यानि कि इंडिया को जिता सकते हैं ये बहुत हमारे लिए बहुत खुशी की बात है एज़ा टीम हम लोगों को यह समझना चाहिए कि अब हमारे पास विनिंग स्क्वैड बना हुआ है जिसमें की हर एक प्लेयर एक मैश बन सकता है अगर जोड़ पड़ती है तो तो भाईया मैश तो जीत गए सब कुछ अच्छा अच्छा नहीं हुआ कुछ चिज़े हैं जहां पे कहीं न कहीं हमारे लिए कॉंशियसनेस और ध्यान रखने की जुरुत है क्योंकि जिस तरह से केल राहूल कल मैच की पहली या दूसरी बॉल पर ही आउट हो गए वो एक एरिया अव कंसर्ण है क्योंकि केल राहूल ने काफिस टाइम से क्रिकेट नहीं खेला है और अभी जिंबावे के गेंस भी उन वैसे क्रेट खलाया जाए जो वन वन सीरीज होती है उसमें उनको मुका दिया जाए और उससे उनको फॉर्म वापस आए उसके बाद वर्टकप के लिए उनको दुबार कंसिडर कर जाए दूसी चीज विराट कोली की फॉर्म देगे विराट कोली ने 35 बनाए मगर मैं परस से आप एक्सपेक्ट नी कर सकते हैं कि आप 145 प्लस का स्कोर चेज करने हैं कुल और उसमें आप एक गैर जी मिदाराना शॉट खेल के आप आउट हो वो शॉट अच्छा नहीं था उस शॉट के लिए विराट कोली को हमेशा हमेशा ये चीज ध्यान रखनी चाहिए कि अग अच्छे स्कोर करें हैं जितने बड़ी रन करें उसमें हवा में खेल कर सकते थे मगर उन्होंने गैर जीमिदाराना शॉट के वहाँ पे मैच को फसा दिया जिसके लिए आने वाले टाइम में मुझा लगता है कि उन्हें थोड़ा समझदारी ओर दिखानी चाहिए समझदा किर्केटर है मैच्चूर किर्केटर है मुझे लगता है कि थोड़े टाइम में और उनकी फॉर्म वापसी होगी तो फिर हमारे पास एक पूरा स्क्वाइड तयार होगा जिसमें 11-11 मैच विनिंग प्लेयर होंगे तो बाबा बदोली में आज के लिए तना ही और अब इंड में फिर एक बार पाकिस्तान को धूल चटाएंगे और उनको उनकी उकाद दिखाएंगे भारत माता की जैए